हमने अपनी पिछली वीडियो में बताया था कि Chinqulich khan ने सैयद बंधुओं के आदेश से मालवा की ओर प्रस्थान किया, किंतु मार्ग में उसे बादशाह मोहम्मद शाह रंगीला की मां का पत्र मिला कि वह दुष्ट सैयदों के विनाश का प्रबंध करे। इसलिए Chinqulich khan ने मालवा पहुंचते ही नई सेना की भर्ती आरंभ कर दी तथा असीरगढ़ दुर्ग के किलेदार को रिश्वत देकर दुर्ग पर अधिकार कर लिया। कुछ समय बाद Chinqulich khan ने बुरहानपुर के दुर्ग पर भी अधिकार कर लिया। जब सैयद बंधुओं को Chinqulich khan की तैयारियों के बारे में ज्ञात हुआ तो सैयदों ने दिलावर खां के नेतृत्व में दिल्ली से एक सेना Chinqulich khan के विरुद्ध भेजी। कोटा नरेश भीम सिंह हाड़ा को भी Chinqulich khan पर आक्रमण करने के निर्देश दिए। महाराव भीम सिंह हाड़ा को सैयदों की ओर से आश्वासन दिया गया था कि इस युद्ध में विजय प्राप्त करने के बाद महाराव को सात हजारी मनसब दिया जाएगा। इसी तरह नरवर के राजा गज सिंह को भी महाराव भीम सिंह के साथ युद्ध में जाने के आदेश दिए गए। सैयदों ने दोस्त मोहम्मद खां रुहेला को भी साढ़े तीन हजार घुड़सवारों के साथ Chinqulich khan पर चढ़ाई करने के लिए रवाना कर दिया। कोटा नरेश भीम सिंह हाड़ा तेरह हजार घुड़सवारों के साथ Chinqulich khan के विरुद्ध कार्रवाई करने के लिए रवाना हो गया। जब उत्तर भारत में स्थित मुगलों की सेनाएं मालवा की तरफ रवाना हुई तो Chinqulich khan उज्जैन से कुछ दूरी पर पंधार नामक स्थान पर मोर्चा बांधकर बैठ गया। नरवर का राजा गज सिंह भी कोटा नरेश भीम सिंह की सहायता के लिए युद्ध के मैदान में पहुंच गया। सैयद बंधु किसी भी कीमत पर Chinqulich khan को कुचल देना चाहते थे ताकि बादशाह मोहम्मद शाह को अपने नियंत्रण में लेकर उसे दंडित किया जा सके। इसलिए सैयदों ने दक्षिण भारत के नायब सूबेदार आलम अली खां को भी Chinqulich khan पर अभियान करने के निर्देश भेज दिए। सैयदों का अनुमान था कि Chinqulich khan उत्तर भारत तथा दक्षिण भारत से आने वाली मुगल सेनाओं के बीच में पिस जाएगा, किंतु Chinqulich khan की तैयारी पूरी थी। बादशाह की माता का समर्थन मिल जाने से वह उत्साह में था। 19 जून 1720 को पंधार में दोनों पक्षों के बीच भयानक युद्ध हुआ। सैयदों की सेना का मुख्य सेनापति दिलावर खां रण क्षेत्र में ही छाती में गोली लग जाने से मारा गया। कोटा का राजा भीम सिंह इस युद्ध में हाथी पर बैठकर लड़ रहा था, वह भी थोड़ी देर में ही तोप का गोला लग जाने से मारा गया।
नरवर का राजा गज सिंह भी इस युद्ध में हाथी पर बैठकर लड़ रहा था। जब उसने देखा कि सैयदों का प्रधान सेनापति अपने सैयद सिपाहियों के साथ बुरी तरह काट डाला गया है तथा महाराव भीम सिंह भी वीर गति को प्राप्त हो गया है तो राजा गज सिंह हाथी से उतरकर घोड़े पर बैठ गया। अंत में वह भी Chinqulich khan की सेना के बहुत से सैनिकों को मारकर स्वयं भी रणखेत रहा। इस प्रकार पंधार के युद्ध में सैयदों की समस्त सेनाएं बुरी तरह परास्त हो गईं। दक्षिण का नायब सूबेदार भी इस युद्ध में मारा गया। वह हुसैन अली खां का दत्तक पुत्र था। उसकी मृत्यु से सैयदों का दक्षिण में मुख्य स्तंभ टूट गया। जब सैयद हुसैन खां की सेनाएं Chinqulich khan द्वारा परास्त कर दी गईं तो एतमादुद्दौला, सादत अली खां और हैदर खां ने सैयद बंधुओं के विरुद्ध एक षड्यंत्र रचा। इस षड्यंत्र में बादशाह मोहम्मद शाह तथा बादशाह की माता भी शामिल हो गई। हैदर खां ने हुसैन अली को मारने का बीड़ा उठाया। इसके बाद मोहम्मद शाह ने फतेहपुर सीकरी में दरबार का आयोजन किया। 9 अक्टूबर 1720 को जब हुसैन अली खां दरबार में एक याचिका पढ़ रहा था, उसी समय हैदर खां ने हुसैन अली की छुरा मारकर हत्या कर दी। कुछ इतिहासकारों ने लिखा है कि जब हुसैन अली खां बादशाह से मिलकर वापस जा रहा था, तब एक मुगल ने हुसैन अली खां की बगल में खंजर घुसा दिया तथा दूसरे मुगल ने हुसैन अली खां के पैर खींचकर उसे पालकी से गिरा दिया और छाती पर चढ़कर उसका सिर काट डाला। इस हत्या पर टिप्पणी करते हुए इतिहासकार इरविन ने लेटर मुगल्स में लिखा है, भारतीय करबला में दूसरे याजीद ने दूसरे हुसैन को शहीद कर दिया। इसके पश्चात बादशाह मोहम्मद शाह ने स्वयं को समस्त सेनाओं का मुख्य सेनापति घोषित कर दिया। सैयद हुसैन अली खां का कटा हुआ सिर उसके छोटे भाई अब्दुल्ला खां को भेज दिया गया तथा अब्दुल्ला खां को निर्देश दिए गए कि वह तुरंत बादशाह की सेवा में हाजिर हो, किंतु अब्दुल्ला खां बादशाह के समक्ष उपस्थित नहीं हुआ। सैयद अब्दुल्ला खां ने अपने भाई की हत्या का बदला लेने के लिए एक विशाल सेना एकत्रित की तथा मोहम्मद शाह के स्थान पर रफ़ी उस शान के पुत्र मोहम्मद इब्राहिम को बादशाह घोषित कर दिया। 13 नवंबर 1720 को Agra के निकट हसनपुर में बादशाह की सेना तथा अब्दुल्ला खां के बीच घमासान युद्ध हुआ, जिसमें अब्दुल्ला खां हार गया। उसे बंदी बनाकर जेल में डाल दिया गया। हालांकि नए बादशाह मोहम्मद शाह ने अब्दुल्ला खां के साथ बहुत अच्छा व्यवहार किया, किंतु दूसरे सरदारों ने अब्दुल्ला खां के साथ कठोरता से पेश आने का निर्णय लिया तथा दो वर्ष तक जेल में रखने के बाद 11 अक्टूबर 1722 को अब्दुल्ला खां को विष देकर मार दिया गया। जिस शहजादे इब्राहिम मोहम्मद को अब्दुल्ला खां ने बादशाह घोषित किया था, वह एक स्थान पर जाकर छिप गया, किंतु उसे ढूंढ निकाला गया तथा उसे भी कैद करके जेल में डाल दिया गया। उसकी 40 रुपये प्रतिदिन की पेंशन बांध दी गई।
इस प्रकार मोहम्मद शाह रंगीला ने बादशाह बनने के एक साल के भीतर ही सैयद बंधुओं के क्रूर शिकंजे से छुटकारा पा लिया। अगली कड़ी में देखिए, स्वयं ही अपने नंगे चित्र बनाता था बादशाह।